सूपस्टार सल्मान खान जो आजकल कबीर खान की फिल्म ट्यूब लाइट के पोस्ट प्रोडक्शन में बिजी हैं अब कुछ नई स्टोरीज भी सुन रहे हैं और सुनने में आया है कि सल्मान खान ने एक ऐसी फिल्म साइन भी कर ली है जिसमें वो एक 13 साल की लड़की के डैडी के रोल में नजर आएंगे बताया जा रहा है कि ये फिल्म एक dance based फिल्म होगी जिसमें सलमान एक trained dancer के रोल में नजर आएंगे जहां सलमान ने अपने फिल्म सुल्तान में एक wrestler का role play करने के लिए कुछ ती सीखी थी वहीं अब सलमान इस फिल्म के लिए dance के training भी लेंगे हाला कि इस फिल्म के जादा डिटेल्स अभी सामने नहीं आए है पर इस फिल्म को कोरियोग्राफर टर्ण फिल्म मेकर रेमो डिसूसा डायरिक्ट करेंगे इससे पहले सलमान ने जब प्यार किसी से होता है में एक टीनेज बॉई के डैडी का रोल प्ले किया था यह तकरीबन 18 साल पहले की बात है तो क्या अब बजरंगी भायजान को एक डैणसर डैडी के रोल में देखने के लिए आप एक्साइटेड है